हेलो बच्चों, कैसे हो आप? अच्छे हो ना? अच्छा और अपना सेहत का आप ध्यान रख रहे हो, अपने ट्वेंटी सेकेंड हैंड वॉश कर रहे हो और मास्क का भी इस्तेमाल कर रहे हो और साथ ही साथ हम अपनी पढ़ाई पर भी पूरा ध्यान दे रहे हैं, है ना? दे रहे हैं ना? तो चलो बच्चों, आज आपको मैं चित्र देख करके, हम चित्र से पहचाने की वो कौन कौन सी चीज़ें हैं क्या क्या है और उसका, उससे शुरू होने वाले पहले अक्षर को लिखने का काम करेंगे, ठीक है? तो देखो यहाँ पर चित्र हैं। चित्र देख के हमें क्या लिखना है? पहला अक्षर। इन सब चीज़ों में शुरू होने वाला पहला अक्षर कौन सा है? जैसा कि आप देख सकते हो, इसमें पहला अक्षर चित्र में आपको क्या दिख रहा है? ढोलक। क्या दिखाई दे रहा है इसमें? ढोलक रखा हुआ है ना इसके ऊपर, है ना? टोकरी में ढोलक रखा हुआ है ना? तो ढोलक बोलने में पहला अक्षर क्या आ रहा है? ढ। क्या आ रहा है? ढ। तो हम इसको यहाँ पर इस तरह से लिखेंगे, ढ। पहला अक्षर कौन सा है ढोलक का? ढ। तो हमें यहाँ पर पहला अक्षर लिखना है। इसी तरीके से ये देखो आम का चित्र है। आम का चित्र है ना? आम तो आम सभी को पसंद है। तो आम आम बोलने में पहला अक्षर जो आता है वो होता है अ। क्या होता है? अ। पहला अक्षर कौन सा आता है? अ। इसी तरीके से इसमें देखो, ये किसका चित्र है? पहचाना आपने? कबूतर। सब जानते हैं, है ना? तो कबूतर बोलने में जो पहला अक्षर आता है वो है क। कौन सा है? क। इसी तरीके से ये किसका चित्र है? मछली का। किसका चित्र है? मछली का। तो मछली बोलने में पहला आने वाला अक्षर है म। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे? म। कौन सा अक्षर लिखा जाएगा? म। इसी तरीके से ये है टमाटर। टमाटर टमाटर बोलने में पहला अक्षर जो आता है वो आता है ट। कौन सा अक्षर आता है? ट। टमाटर का पहला अक्षर है ट। तो हम क्या लिखेंगे? ट। और ये सभी बच्चे जानते हैं, सभी को उड़ाना बहुत पसंद है है ना? ये क्या है? पतंग। क्या है? पतंग। पतंग का पहला अक्षर क्या है? प। पतंग का पहला अक्षर कौन सा है? प। पतंग का पहला अक्षर प। तो इस तरीके से देखो, हमने चित्र के देख, चित्र में से देख करके पहले अक्षर को पहचाना और उन्हें लिखा। ढोलक का ढ लिखा, आम का अ लिखा है, कबूतर का का लिखा है, मछली का म, इसी तरह से टमाटर का ट और पतंग का प। तो आपको अच्छे से समझ में आया होगा कि चित्र देख के हम किस तरीके से अक्षरों को लिख सकते हैं और किस तरीके से चित्रों को समझ करके उससे शुरू होने वाले पहले अक्षर को भी समझ सकते हैं। आशा करती हूँ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। Thank you.